मैं भारत को भारतियता की माननिता के आधार पर शेसे ख़ड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ आपको सुनकर हैरानी होगी कि कई बड़ी बीमारियां इतनी बड़ी हैं कि एलोपैथी के डॉक्टर हाथ उठा देते हैं कि अब ये हम करी नहीं सकते एक नाम लेके बताता हूँ किड्नी फेलियर दोनों किड्नी एक साथ फेल कर जाती हैं एलोपैथी के डॉक्टर हाथ उठा देते हैं वो कहते हैं या तो किड्नी ट्रांस्प्लांट करो नहीं तो मरने का इंतजार करो डाइलेसिस थोड़े दिन करते हैं उसके बाद डाइलेसिस की भी लिमिट तूट जाती है अब जड़ी बूटी रहस में इसके लिए इतनी अकसीर दवा है जिसका मैंने हजारों मरीजों पे इस्तेमाल करके देखा पीपल के पत्ते का रस, नीम के पत्ते का रस, सबेरे और शाम, आदा आदा कप या चोथाई चोथाई कप किसी भी किड्नी पेशन्ट को पिला दो, तीन महिने में फिर वैसे ही भागने लगता जो भीमारी के पहले था अब ये बताओ, पीपल कहा नहीं मिलता? और ये बताओ, नीम कहा नहीं मिलता? अब पीपल और नीम के पत्ते के रस से इतना बड़ा चमतकार हो जाता है, तो ऐसे एक दो नहीं लाखों चमतकार हैं आयुरवेद में, बस इसको जानने की जरूरत है कर दो जानने की जरूरत है